दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले नमस्कार मैं हूँ राजीब रंजन और आप देख रहे हैं जनादेश नियोज नालंदा में दक्षिन वियार ग्रामीन वैंक के करमचारी का लोन बसूली के नाम पर दादागीरी करने का मामला सामने आया है एक व्यक्ति ने दक्षिन विहार ग्रामीन वैंक के कर्मी पर जाती सुचक अपसब्द का इस्तेमाल करते हुए मारपीट करने का आरोप लगाया है दरसल पूरा मामला नालंदा जिले के रहुई थनाचित्र के फतेपूर गाउं का है जखमी फतेपूर गाउनिवासी सुर्गिये गुबर्धन पासवान का पुत्र महेश पासवान ने बताया कि दक्षिन विहार ग्रामीन बैंक मंदिल पूर साखा के एक करमचारी दीपक कुमार बेबजह लोन बसूली के नाम पर मारपीट करने लगा उन्होंने बता कि आज तक हमने किसी प्रकार का कोई बैंक से लोन नहीं लिया है वापजूद आज दीपक कुमार उन्हें लोन जमा करने के नाम पर मारपीट करने लगा फिलाल जक में अपना इलाज कराने के लिए बिहार सरीफ सदर अस्पताल पहुँझे जहां से इलाज कराने के बाद जक में आवेदन देने के लिए SST थाना पहुँचे हैं तो कहीं न कहीं दक्षिन विहार ग्रामीन वेंग के करमचारी की दादागिरी सामने आई है और विवजह लोन वसुली करने के नाम पर मारपीट करने का आरोप लगा है तो लगंद लिया है हमका हम लगंद नहीं लिये है तहल कि इसको पितो शलातिताद है यह उन्द पचार रहा है अंधा थी था तो मुबाइल में देखो शलजगर देखो माली थो पोट जेले है कितना लगं बता रहा है आपको किसी को अधार काड़ दिये है ना कुछ नहीं है अधार किसके नाम से लोन था उबताया कि इस नाम के अधमी का है आपको सिधे पीटा पकड़ के पिटने लगा आपका नाम नहीं पूचा था अगर अभी तक आपने मारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से सब्सक्राइब कर लिजी और पाइए भिहार की तमाम चोटी बड़ी ख़वरें अगर वीडियो फेस्बूक पेज के मादिम से देख रहा है तो पेज को फॉलो कीजिए धन्यवाद दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस सबसे पहले